नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Serum Institute of India corona vaccine की तीन करोड़ खुराक बांग्लादेश को देगा। बांग्लादेश सरकार ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है। इस समझौते के अनुसार बांग्लादेश को भारत कोरोना वैक्सीन की तीन करोड़ खुराक की आपूर्ति करेगा। जानकारी के मुताबिक बांग्लादेश सरकार ने रविवार को सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 14 दिसंबर से कहीं कहीं हल्के दर्ज की बारिश के आसार हैं। बता दें, मौसम में बदलाव की स्थिति 16 दिसंबर तक बनी रहेगी। रांची समेत झारखंड के मध्य और उत्तरी पश्चिमी भाग में खूंटी, रामगढ़, हजारीबाग, बोकारो, लोहरदगा, चतरा, कोडरमा, पलामू, लातेहार और गढ़वा में कई स्थान पर गरज के साथ बारिश की संभावना है। वहीं 15 और 16 दिसंबर को झारखंड के दक्षिणी भाग, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा में हल्के दर्ज की बारिश की संभावना है। सरना आदिवासी धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर एक बार फिर रेल रोड चक्का जाम की तैयारी की जा रही है। बता दें, केंद्र सरकार को 30 दिसंबर तक का अल्टीमेटम दिया गया है। सरना आदिवासी धर्म कोड लागू नहीं किया गया तो 31 जनवरी को झारखंड, बिहार, बंगाल, असम, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ समेत आदिवासी बहुल राज्यों में रेल रोड चक्का जाम किया जाएगा। तमिलनाडु में बंधक झारखंड की तेईस महिला श्रमिक लौटे। तमिलनाडु के त्रिपुरा में बंधक बनाकर रखी तेईस महिला श्रमिकों को छुड़ाकर लाया गया है। बता दें, सुदूर ग्रामीण इलाकों से प्रशिक्षण प्राप्त कर बेहतर रोजगार का सपना संजोए ये महिला श्रमिक राज्य से बाहर गई थी। चाईबासा पहुंचने पर आदिवासी हो समाज क्लब भवन केंद्रीय कार्यालय लाया गया, जहां उनकी काउंसलिंग की गई और उनके परिवार वालों को सौंप दिया गया। राज्यपाल ने आईरी सुपर स्पेशलिटी आई हॉस्पिटल का किया उद्घाटन। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने रविवार को आईरी सुपर स्पेशलिटी आई हॉस्पिटल का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने संस्थान की चिकित्सीय क्षमता, चिकित्सकों की टीम एवं सुविधाओं को सराहना एवं कहा कि इस तरह की पहल से ही अंधकार को मिटा कर रोशनी को लाया जा सकता है। उनका कहना था कि आंखों के द्वारा ही एक इंसान बाहरी दुनिया को देख एवं समझ सकता है और अच्छाई एवं बुराई में भेद कर सकता है, इसलिए इन आंखों की देखभाल एवं इसका समुचित इलाज बहुत महत्वपूर्ण है। कोडरमा आरपीएफ ने टिकट दलाल को दबोचा। कोडरमा आरपीएफ ने रविवार को तिलैया थाना क्षेत्र के वार्ड नंबर चौदह बंगला दुर्गा मंडप के बगल में लोटस टूर एंड ट्रेवल नामक दुकान में अवैध तरीके से रेलवे की टिकट का कालाबाजारी करने वाले संचालक निशांत तारवे को छापेमारी कर रेल टिकट के साथ रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। गौरतलब है कि आरपीएफ निरीक्षक जवाहरलाल आए दिन रेल टिकट की दलाली को लेकर छापेमारी अभियान चलाकर कई टिकट दलालों को धर दबोचा है।
राज्य के स्वास्थ्य एवं आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने रविवार को जवाहर नगर रोड नंबर 15 स्थित नेचर पार्क का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने अधिकारियों को साफ सफाई को लेकर कई निर्देश दिए। निरीक्षण के दौरान उन्होंने पाया कि पार्क में साफ सफाई नियमित रूप से नहीं होती है, जिस कारण कचरे और घास फूस हो गए हैं। उन्होंने मानगो नगर निगम के विशेष पदाधिकारी दीपक सहाय और फॉरेस्ट विभाग के अधिकारियों को साफ सफाई दुरुस्त करने का निर्देश दिया है। धनबाद में धान अधिप्राप्ति की प्रक्रिया प्रारंभ। धनबाद डीसी उमाशंकर सिंह के निर्देश पर धान अधिप्राप्ति की प्रक्रिया धनबाद जिले में शुरू हो गई है। बता दें, किसानों को एसएमएस के माध्यम से इसकी सूचना दी जा रही है। किसानों को प्रति क्विंटल 2050 का भुगतान किया जाएगा। इस संबंध में जिला आपूर्ति पदाधिकारी भोगेंद्र ठाकुर ने बताया कि उपायुक्त के निर्देशानुसार सभी केंद्रों पर धान की खरीद प्रारंभ कर दी गई है। इस संबंध में किसानों को एसएमएस से जानकारी पहुंचाई जा रही है। झारखंड में 144 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से छिहत्तर, बोकारो पाँच, चतरा दो, देवघर चार, धनबाद सात, पूर्वी सिंहभूम उन्नीस, गढ़वा चार, गोड्डा दो, हजारीबाग सात, कोडरमा तीन, लातेहार एक, लोहरदगा एक, पाकुड़ एक, पलामू दो, रामगढ़ तीन, सरायकेला दो, सिमडेगा दो, पश्चिमी सिंहभूम से तीन मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ दस है, जबकि एक लाख आठ हज़ार नौ सौ चालीस लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ निन्यानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या अंठानवे लाख चौरासी हज़ार सात सौ सोलह है, जबकि तिरानवे लाख सत्तासी हज़ार छः सौ आठ लोग स्वस्थ हुए और एक लाख तैंतालीस हज़ार तीन सौ तिरानवे की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस सत्ताईस हज़ार तीन सौ छत्तीस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस तीन लाख इक्यावन हज़ार एक सौ पैंसठ है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस पंद्रह सौ इकहत्तर है। दीपक प्रकाश ने jharkhand police के सफल अभ्यर्थियों से मुलाकात की। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने रविवार को मोराबादी मैदान पहुंचकर jharkhand police के सफल अभ्यर्थियों से मुलाकात की। बता दें, कड़ाके की इस ठंड में अपने हक के लिए अनशन कर रहे jharkhand police के अभ्यर्थियों से मुलाकात कर प्रदेश अध्यक्ष उनका हालचाल जाना। युवाओं ने अपनी समस्याओं से उन्हें अवगत कराया। भाजपा अध्यक्ष jp nada कोरोना पॉजिटिव, टल सकता है झारखंड दौरा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nada कोरोना संक्रमित हो गए हैं। उन्होंने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी साझा की है। होम आइसोलेशन में भी जाने की बात कही है। नड्डा के कोरोना पॉजिटिव होने के कारण उनका जनवरी का झारखंड प्रवास का कार्यक्रम टलने के पूरे असर हैं। प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने बताया कि हम सभी राष्ट्रीय अध्यक्ष के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करते हैं। झारखंड में कोरोना टीकाकरण की प्लानिंग। कोरोना टीकाकरण में अहम भूमिका निभाने वाले डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों का प्रशिक्षण शुरू हो गया है। बता दें, यूनिसेफ के तत्वाधान में यह दो दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम शनिवार को शुरू हुआ। प्रशिक्षण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए स्वास्थ्य सचिव नितिन मदन कुलकर्णी ने कहा कि पहले चरण में सभी हेल्थ वर्करों का टीकाकरण किया जाना है।
जिसके लिए कोविन प्लेटफॉर्म पर सभी का डाटा अपलोड करना अनिवार्य है। इसमें किसी स्वास्थ्यकर्मी का नाम न छूटे। इधर प्रशिक्षण कार्यक्रम के दौरान अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने कोरोना टीकाकरण संबंधित तैयारियों की जानकारी दी। झारखंड में तेईस जिले क्रिटिकल स्टेज से बाहर। झारखंड कोरोना संक्रमण के क्रिटिकल स्टेज से बाहर हो गया है। बता दें, राज्य के 24 में से 23 जिले क्रिटिकल स्टेज से बाहर है। सिर्फ रांची अभी भी इस स्थिति में बना हुआ है। यहाँ अभी भी एक लाख की आबादी पर 24 लोग संक्रमित हैं, जबकि आईसीएमआर किसी राज्य या जिले में एक लाख की आबादी पर 15 से अधिक सक्रिय मरीज होने को क्रिटिकल मानता है। बता दें, पूरे झारखंड की बात करें तो यहाँ एक लाख की आबादी पर महज चार लोग ही अब भी संक्रमित हैं। दिल्ली आंदोलन के खिलाफ भाजपा करेगी प्रमंडल स्तर पर किसान पंचायत। दिल्ली में किसानों के आंदोलन को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी ने समानांतर किसान पंचायत लगाने का निर्णय लिया है। इसके तहत धनबाद में 15 दिसंबर को हजारीबाग प्रमंडल स्तरीय किसान पंचायत का आयोजन किया जाएगा। पंचायत को कोडरमा लोकसभा क्षेत्र के पूर्व सांसद डॉक्टर रविंद्र राय संबोधित करेंगे। इसमें उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के सभी सांसद, विधायक व जिला अध्यक्ष मौजूद रहेंगे। ट्राइबल फैशन शो के लिए प्रथम चरण का हुआ ऑडिशन। जनजातीय समुदाय की युवतियों को मंच देने के उद्देश्य से बाहा संस्था द्वारा ट्राइबल फैशन शो का आयोजन किया जाएगा। बता दें, इसको लेकर रविवार को लालपुर स्थित होटल में प्रथम चरण का ऑडिशन लिया गया। इसमें रांची और धनबाद की युवतियां सम्मिलित हुई। इसमें सत्रह प्रतिभागियों ने जनजाति समुदाय के आकर्षक परिधानों में रैंप वॉक किया। इस दौरान मॉडर्न नागपुरी नृत्य की प्रस्तुति की गई। हाथियों से हुए नुकसान का आकलन कर मुआवजा दे। रांची के सांसद संजय सेठ ने रविवार को कहा कि सोनाहातू, के नरसिंह, लोवाडी और सीतुमडी, रानाडी गाँव में हाथियों के आतंक से किसान परेशान हैं। आए दिन शाम होते ही पास के जंगल से हाथियों के झुंड निकल आते हैं और किसानों के रखे धान और फसल को नष्ट कर रहे हैं। हाथियों के द्वारा किसानों के सब्जी के खेतों को भी बर्बाद किया जा रहा है। गाँव के दर्जनों किसान के खेत में लगे सब्जी को हाथी द्वारा रौंद डाला जा रहा है। यही नहीं, हाथी गाँव के कच्चे मकान एवं स्कूल में रखे मिड डे मील को भी निशाना बना रहे हैं। आए दिन हाथियों का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है। इससे किसान और ग्रामीण में भय का माहौल है। टीएसपीसी माओवादी ने पोस्टर चिपकाया। उत्तरी दक्षिणी छोटा नागपुर तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति zonal committee TSPC Jharkhand TPC द्वारा बड़कागांव थाना क्षेत्र के विभिन्न गाँव में पोस्टर चिपकाकर एवं फेंककर कोयला खनन एवं ट्रांसपोर्टिंग कार्य को 16 दिसंबर तक बंद रखने की धमकी दी है। धमकी के बाद क्षेत्र में दहशत का माहौल है। सुबह इसकी सूचना ग्रामीण ने पुलिस को दी। बता दें, पुलिस ने पोस्टर को अपने कब्जा में ले लिया है।
महिला डीएफओ पर भड़के स्वास्थ्य मंत्री। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पर महिला अधिकारी को फोन पर फटकार लगाने का आरोप लगा है। दरअसल रविवार को स्वास्थ्य मंत्री जमशेदपुर के मानगो स्थित नेचर पार्क का निरीक्षण करने पहुँचे थे, लेकिन इस दौरान डीएफओ ममता प्रियदर्शी पार्क नहीं पहुँच पाई, जिसके बाद स्वास्थ्य मंत्री ने पार्क से ही फोन पर महिला अधिकारी को फटकार लगा दी। बता दें, मंत्री जी ने ट्रांसफर तक की धमकी दे डाली। देवघर डीसी ने किया वेयर हाउस का निरीक्षण। कल्याणपुर स्थित वेयर हाउस का निरीक्षण उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने किया। उपायुक्त ने निरीक्षण के क्रम में भारत निर्वाचन आयोग के प्रावधानों के अनुरूप वेयर हाउस की व्यवस्था सुनिश्चित करने का निर्देश अधिकारियों को दिया। उन्होंने बीयू, सीयू एवं वीवीपीएटी के फर्स्ट लेवल चेकिंग के संदर्भ में आवश्यक जानकारी ली। अमर बाउरी ने हेमंत सरकार पर साधा निशाना, बोले चुनावी घोषणाएँ कागजों तक सिमटी। झारखंड के पूर्व मंत्री अमर बाउरी ने Hemant Soren की सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने राज्य की हेमंत सरकार को हर मोर्चे पर विफल बताया। कहा कि सत्ता में आने के लिए की गई चुनावी घोषणाएँ सिर्फ कागजों तक सिमट कर रह गई है। जब कुछ काम ही नहीं हुआ तो सरकार अपनी क्या उपलब्धियाँ जनता को बताएगी। बता दें, श्री बाउरी ने कहा कि विगत एक वर्ष में राज्य सरकार ने विकास के नाम पर कुछ भी नहीं किया। पूरे देश का एकमात्र राज्य झारखंड है जहां वर्ष भर ट्रेजरी से पैसे नहीं निकाल रहे हैं। सरकार खजाना खाली होने का रोना रो रही है, जबकि केंद्र से मिले पैसा का पाँच प्रतिशत भी खर्च नहीं कर सकी है। कंबल का वितरण शुरू हो चुका है। आपके दिए हुए पता पर फ्लिपकार्ट के द्वारा पाँच से छः दिनों के अंदर पहुंचा दिया जाएगा। तो इच्छुक व्यक्ति व्हाट्सएप नंबर पर अपना एक शॉर्ट वीडियो बनाकर आधार कार्ड के साथ वीडियो भेज सकते हैं, जिससे कि आपकी स्थिति को देखते हुए गरीब व्यक्तियों तक कंबल पहुंचाया जा सके। Thank you. तो चैनल पर यदि आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले।